हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने प्यारे चैनल। तो गाइज आज की वीडियो में हम बात करेंगे RRB NTPC का पहली शिफ्ट का पेपर। पेपर काफ़ी आसान था, जैसे कि बच्चों के डेटा के अनुसार पता चला पेपर काफ़ी आसान था। ठीक है गाइज, जो भी आपके सामने स्टूडेंट है इन्होंने 92 अटेम्प्ट किए और इनकी 90% से ज़्यादा इनकी एक्यूरेसी रही, लेकिन इन्होंने ये बताया कि ये गलती मत करना। तो गाइज मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको क्या गलती नहीं करनी। सभी सवालों को ट्रिक से कराने वाला हूँ, जल्दी से देख लो। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा पेपर काफ़ी आसान था, एक एक सवाल को जल्दी से देख लो, पेपर काफ़ी आसान था। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात, अगर आप अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, 2021 में एक नौकरी लेना चाहते हो, ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो, चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि हमारे चैनल पर आपको सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइज पेपर काफ़ी आसान था, एक एक सवाल को ट्रिक से देख लेते हैं जल्दी से। तो गाइज पहला सवाल आपके सामने है, भारत का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर है आपका? तो गाइज ये आपका है गोरखपुर में, जो कि यूपी का एक पार्ट है। देख लेते गाइज अगला सवाल क्या पूछा गया, काफ़ी आसान पेपर था। तो गाइज एक सवाल ये भी पूछा गया, दक्षिण मध्य रेलवे साउथ सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? यह आपका सिकंदराबाद में है। देख लेते गाइज अगला सवाल, एक सवाल ये भी आसान पूछा गया, सब भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है? तो गाइज ये आपका है आर्टिकल कौन सा, 51। जो बच्चा आर्टिकल 51 मार के आया उनका राइट आंसर हो गया। तो दोस्तों इस सवाल को इस तरीके से आप लोग कर सकते थे। तो दोस्तों एक सवाल यह भी पूछा गया, भारत की पहली महिला रेल मंत्री कौन थी? तो गाइज इनका नाम था ममता बनर्जी। ममता बनर्जी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। एक सवाल आपका यह भी पूछा गया, सक्रिय ज्वालामुखी का तात्पर्य क्या है? तो गाइज इसका तात्पर्य है वह ज्वालामुखी जिसके मुंह में हमेशा धूल, धुआं, वाष्प, गैस या राख, लावा इत्यादि पदार्थ निकलते हैं, उसको ही आप सक्रिय ज्वालामुखी बोल सकते हो। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। दोस्तों लाइक जरूर कर देना वीडियो को, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। देख लेते हैं गाइस अगला सवाल। एक सवाल ये पूछा गया, दिवस से वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे कब मनाया जाता है? 20 अक्टूबर। 20 अक्टूबर इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। तो गाइज एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारत में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो गाइज यह है कर्नाटक राज्य है। कर्नाटक इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा।
देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो गाइस यह है केरल राज्य है। केरल इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, हिकत कौन से राज्य का नृत्य है, कौन से राज्य का डांस है? यह आपका जम्मू एंड कश्मीर का एक डांस है। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। तो गाइस जो बच्चों की रिपोर्ट के अनुसार पता चला है कि आपको क्या गलती नहीं करनी, तो ये गलती वो थी, आपको पहले सबसे आसान पेपर, सबसे पहले आसान जो भी आपके सवाल है उनको कर लेना है फटाफट। जो आपके थोड़े टफ सवाल है उनको आपको लास्ट में करना है। ये इन्होंने बताया, ये गलती मत करना, बच्चे ज़्यादातर यही गलती कर रहे हैं। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। ये सवाल भी पूछा गया, श्वेत रक्त कण वाइट ब्लड सेल को क्या कहा जाता है? तो गाइज इसको बोला जाता है ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। देख लेते हैं गाइज अगला सवाल, लाल रक्त कण यानी आरबीसी, इनका लाइफ स्पैन कितना होता है, इनकी जीवन काल कितना होता है? तो गाइज ये होता है 120 दिन। 120 दिन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइज अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो गाइज ये हुई थी 1906 में। 1906 इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइज अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है? तो गाइज ये होती है कौन से अनुच्छेद के अंडर में? आर्टिकल 148 के अंडर में। देख लेते गाइज अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय रेलवे की स्थापना कब हुई थी? तो गाइज ये हुई थी 16 अप्रैल 1853 में। देख लेते गाइज अगला सवाल। तो गाइज एक सवाल ये भी पूछा गया, इनमें से आपको बताना है विषम कौन सा होगा, ओड कौन सा होगा, मतलब इनमें से चारों ऑप्शन में से अलग कौन होगा। तो गाइज क्या करेंगे, पहली संख्या को जोड़ लेंगे एक बार, इनको चारों को जोड़ने के बाद में चारों जो भी आपके डिजिट है उनको जोड़ने के बाद में आएगा 28, इसको जोड़ने के बाद में भी 28 आएगा, इसको जोड़ने के बाद में भी 28 आएगा, लेकिन इसको जोड़ने के बाद में आपका 27 आएगा। तो यही आपकी अलग हो जाएगी। जो बच्चा यहाँ पर डी ऑप्शन मार के आया उनका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइज, इस सवाल को आप लोग इस तरीके से आराम से कर सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं गाइज, अगला सवाल देख लेते हैं।
तो गाइस एक सवाल ये भी पूछा गया, यहाँ पर टावर का कोड दिया गया है, मैं लिख देता हूँ टावर का कोड दिया गया है। टावर का कोड दिया गया है O T E W R. तो गाइस ये कोड दिया गया है, इससे लॉजिक पता कर लेंगे और हमें कोड निकालना है आर टेल का, इसका कोड हमें निकालना है। तो गाइस लॉजिक चेक कर लेते हैं एक बार। इसने क्या किया, टी को इधर लिख दिया, ओ को इधर लिख दिया, डब्ल्यू को इधर लिख दिया, ई को इधर, आर को नीचे। ये लॉजिक इसमें लगाएंगे, इसको इधर, इसको इधर, इसको इधर, इसको इधर, इसको नीचे। जब टी तो इधर आएगा, इसको मिटा देते हैं साइड में से, टी तो इधर आएगा, आर यहाँ पे आएगा, आई यहाँ पे आएगा, ए यहाँ पे आएगा, एल यहाँ पे आएगा। तो गाइस ट्रेल आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो भी बच्चा ए ऑप्शन मार के आया, सॉरी ट्रायल, हाँ ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो गाइस इस तरीके से आप लोग इस सवाल को आराम से कर सकते थे। I hope दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ लेते हैं, देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया दोस्तों, इस सवाल में आपको कॉपी पेस्ट कॉन्सेप्ट लगाना है। कॉपी पेस्ट मतलब यहाँ से उठाना है और यहीं पे लिख देना है। हार्ड का कोड दिया गया है, सॉफ्ट का कोड दिया गया है और इसका कोड हमें बताना है, इस कोड का लेटर बताना है, सॉरी। अब देख लेते हैं दो को क्या लिखा है इसने, देखो दो को क्या लिखा है, दो को लिखा है इसने, दो को लिखा है एस, ठीक है गाइस, एस लिख देंगे। एक को क्या लिखा है इसने, एक को लिखा है इसने एस, सॉरी एक को लिखा है इसने एच, एक सेकंड, इसने दो को तो लिखा है एस, ठीक है गाइस, ये रहा दो और ये रहा एस। अब बात कर लेते हैं एक की, एक को क्या लिखा है एच, एच यहां पर रख लेंगे। चार को क्या लिखा है इसने, चार को लिखा है गाइस ओ, तो ओ लिख लेंगे। चार यहां पर दो बार है, दो बार लिख देंगे। आठ को क्या लिखा है इसने, आठ को लिखा है टी, तो गाइस यहां पर टी आ जाएगा। तो गाइस इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा S H double O T, यानी जो बच्चा यहाँ पर सी ऑप्शन मार के आया उनका राइट आंसर हो गया। तो गाइस इस तरीके से आप लोग इस सवाल को आराम से करके आ सकते थे। तो दोस्तों आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं।
तो गाइस एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, इसमें आपके पांच लेटर है, इनको डिक्शनरी के ऑर्डर में लगाना है, शब्दकोश के एक क्रम में लगाना है। तो गाइस क्या करेंगे, सब में प्रो कॉमन है, प्रो प्रो प्रो, ठीक है गाइस। तो प्रो कॉमन है, कितनी बार है, पांच बार है, एक यहाँ पर लिख देता हूँ। अब ये देखते हैं कि ए बी सी डी में कौन सा लेटर सबसे पहले आएगा। तो सबसे पहले आएगा गाइस आपका बी, तो यानी प्रॉब्लम यहाँ पर आ जाएगा हमारा। ये कौन से नंबर का है, ये दूसरे नंबर का है, तो दूसरा यहाँ पर आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ वाले की, यानी कि अगले पे क्या आएगा, बी के बाद में जे आएगा, यानी यहाँ पर पाँच आ जाएगा। इसको हम क्या लिखेंगे, प्रॉब्लम। ये कौन से स्थान पे आएगा, पांचवें स्थान पे, यानी ये पांचवें नंबर पे हमें दिया गया है। अब बी के बाद में क्या आएगा, बी के बाद में आएगा पी। ए बी सी डी में पी आता है बी के बाद में, एकदम बाद में नहीं, लेकिन बी के बाद में आता है, तो यहाँ आएगा प्रॉपर्टी, यह आ जाएगा आपका चौथे नंबर का। अब बात कर लेते हैं इससे अगले वाले का, उसके बाद में आएगा आपका टी यानी प्रोटीन, यह आएगा आपका पहले नंबर वाले का। बाद में आपका आखिरी बच गया प्रोवर्ब, प्रोवर्ब यहां पे लिख देंगे, यह आपका तीसरे नंबर का है। अब अपना क्रम चेक कर लो, क्रम मैं आपको लिख देता हूं, आपका आंसर आएगा दो, पाँच, चार, एक और तीन। अगर ये आपको ऑप्शन मिल रहा है, यही आपका राइट आंसर हो जाए। यस, जो बच्चा डी ऑप्शन मार के आया उनका राइट आंसर हो गया। तो गाइस इस तरीके से आप लोग इस सवाल को कर सकते थे। तुरंत वीडियो को लाइक कर देंगे, लाइक कर दो तुरंत दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए, ताकि आपकी मम्मी पापा का सपना पूरा हो सके। ट्रिक के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे गाइस। तो दोस्तों जो भी मुझे बच्चों ने सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। अगर आप रीजनिंग और मैथ को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, ये चैनल का लाल कलर का बटन जो नीचे होता है इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे। दो ऑप्शन होते हैं, एक ऑल एक पर्सनल, ऑल कर लेंगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन हमारे चैनल पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले शिफ्ट के लिए आपको good luck. Thank you so much.